Hello friend, welcome to the channel solution. आज के इस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में हम बात करने वाले हैं mucormycosis, जिसे हम black fungal disease भी कहते हैं। इसमें हम पॉइंट इंक्लूड करेंगे कि ये जो mucormycosis है वो है क्या, होता क्यों है और बेसिकली ऐसे कौन-कौन से पर्सन हैं, व्यक्ति हैं जिनको इसके होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ये जो पूरा प्रेजेंटेशन है इसे हमने अडॉप्ट किया हुआ है गवर्नमेंट के द्वारा जो बनाए गए गाइडलाइन और एडवाइजरी है उससे, यानी कि माई गवर्नमेंट का शेयर किया हुआ पोस्ट है जिसे आईसीएमआर ने दिया हुआ है। तो पूरी की पूरी जानकारी हमने वहीं से ली है और इसमें अपनी फार्मेसी और फार्माकोलॉजी के नॉलेज को यूज़ करते हुए आपको सरल भाषा में एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पूरी तरह से वैलिड, ऑथेंटिक और एक फार्मासिस्ट के द्वारा दिया गया है, किसी भी नॉर्मल व्यक्ति के द्वारा जानकारी आपको नहीं दी जा रही है। इसीलिए इस वीडियो पे आप पूरा भरोसा कर सकते हैं कि इसकी दी गई जानकारी बिल्कुल 100% सटीक है। चलिए सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि ये जो mucormycosis है वो है क्या और ये होता क्यों है। सबसे पहला चीज कि mucormycosis में जो लास्ट वर्ड आप देख सकते हैं माइकोसिस, इसका मतलब होता है कि ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसके पीछे फंगल या मोल्ड इन्वॉल्व होते हैं, फफूंद जिसको हम हिंदी में बोलते हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते हैं। दूसरा क्वेश्चन कि क्या ये ऐसी नई बीमारी है जैसे कोविड नाइन्टीन, कोरोना वायरस आया एकदम नए से, क्या ये उसी तरीके के नया इन्फेक्शन जनरेट हो गया है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये जो mucormycosis है ये पहले से प्रेजेंट है हमारे एटमॉस्फेयर में, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल रेयर है, कभी-कभी किसी-किसी में देखने वाला है। चूंकि ये रेयर है इसलिए अब तक बहुत ज़्यादा जानकारी इसकी नहीं मिली थी, लेकिन अब ये जानकारी उभर करके आ रही है। रेयर होने के बावजूद ये लाइफ थ्रेटनिंग है, जानलेवा है, बहुत ज़्यादा डेंजरस है। इसीलिए पूरी जानकारी का सुनना और लोगों तक पहुंचाना ये हमारा एक मोरल ड्यूटी बनता है as a pharmacist as well as as a pharmacologist. तो मैं आपको ये जानकारी सिंपल तरीके से देने की कोशिश करूंगा। अब अगर मैं इसके दूसरे नाम के बारे में बात करूं तो इसको हम zygomycosis के नाम से भी जानते हैं। पुराने नाम इसका zygomycosis हुआ करता था। क्योंकि ये एक ऐसा fungal disease है जिस पे आपका जो फंगल का कलर है वो ब्लैक कलर रहता है, फेस के मैक्सिमम हिस्से में, लंग्स में ये देखने को मिलता है, आईज के पास देखने को मिलता है। इसीलिए सरल भाषा में इसे black fungal disease भी कहते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जो फंगस का कलर है वो ब्लैक है और ये डिजीज है। डिजीज का मतलब होता है ऐसी प्रॉब्लम जो किसी न किसी टाइप ऑफ माइक्रोऑर्गेनिज्म के कारण से फैलती है, इसीलिए इसे बोला गया black fungal disease. अब अगर आप ये सोचेंगे कि इसके पीछे का लॉजिक क्या है, क्या ये जानलेवा है, तो बेसिकली अगर ये ट्रीट सही समय पे नहीं किया गया तो हाँ, ये जानलेवा हो सकता है। Mucormycosis को अगर आप एक साधारण इन्फेक्शन समझते हैं तो ये ऐसा नहीं है, ये is a very life threatening.
Mucormycosis is a fungal infection that mainly affect those people on medication. ये ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा परेशान करता है या ऐसे होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं जो किसी ऐसे मेडिकेशन पे डिपेंडेंट हैं जिनसे उनकी इम्यून सिस्टम थोड़ी सी वीक हो रही होगी, like in case of COVID nineteen. आज का जो ये टॉपिक है वो कोविड नाइन्टीन के रेफरेंस में हम बात कर रहे हैं। तो ऐसे व्यक्ति जिनको कोविड नाइन्टीन की प्रॉब्लम है और उनको स्टेरॉइड्स दिया जा रहा है इम्प्रॉपर तरीके से, तो उस स्टेरॉइड्स के इम्प्रॉपर तरीके या ओवरडोज होने की वजह से उनका इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है और इसी वीक इम्यून सिस्टम के कारण से mucormycosis के लिए रिस्पॉन्सिबल जो फंगल हैं ये अफेक्ट करना स्टार्ट करते हैं। दूसरा, अगर हम ऐसे व्यक्ति के बारे में बात करें जो अभी तो हेल्दी है, कोविड नाइन्टीन से उबर चुका है, उससे बाहर आ चुके हैं, लेकिन उनका जो कॉन्टेक्ट है वो बेसिकली ऐसी जगह से होता है जहाँ पे पॉल्यूशंस और उस पॉल्यूशन में जो फंगल के स्पोर हैं वो ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, तो वो इनहेलेशन के थ्रू हमारी बॉडी में एंटर कर सकते हैं। दो चीज़ें यहाँ पे हैं, फंगल स्पोर का मतलब क्या होता है? स्पोर बेसिकली ऐसे फॉर्म्स होते हैं माइक्रोऑर्गेनिज्म के जो कि किसी भी एडवर्स कंडीशन में खुद को बचाए रखने के लिए अपने में कुछ ऐसे चेंजेस डेवलप करते हैं ताकि वो डिफरेंट डिफरेंट एडवर्स कंडीशन में आराम से सर्वाइव कर सकें। अब जब सिचुएशन उनके फेवरेबल कंडीशन में आ जाती है तो वो अपना जो एक्चुअल इन्फेक्शियस सिम्टम्स हैं वो दिखाना स्टार्ट करते हैं। तो वो स्पोर हैं बहुत स्ट्रॉन्ग इनफ होते हैं, ईजिली डिस्ट्रॉय नहीं किए जा सकते हैं, ये स्पोर होते हैं। सो ये कैसे फैलेगा? जस्ट सपोज करिए कि ये कोई व्यक्ति है, हेल्दी है, हैप्पी है, ये एक ऐसे एटमॉस्फेयर में मूव कर रहा है आफ्टर रिकवरी फ्रॉम कोविड जहां पे डस्ट में इस तरह के जो molds हैं, जो फफूंद है, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। सो ऑब्वियसली इनहेलेशन के थ्रू ये इनकी बॉडी में एंटर करेंगे और इनकी बॉडी चूंकि ऑलरेडी इम्यून कंप्रोमाइज्ड है just because of corticosteroids and different types of steroids and COVID nineteen case, तो इन पे ये अफेक्ट होने के ज़्यादा चांसेस हैं और इनके इस कारण से इनके एक पर्टिकुलर पास ऑफ फेस में इस तरह के ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स नजर आएंगे और यही है आपका mucormycosis और black fungal disease. इसके सिम्टम्स कैसे हैं, इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या-क्या हो सकते हैं, हमें कैसे पहचानेंगे कि ये प्रॉब्लम है? तो बेसिकली आपके लिए एक जनरल पब्लिक के लिए साइन और सिम्टम सेम हो सकता है, बट एक मेडिकल प्रोफेशनल फार्मासिस्ट के लिए इन दोनों का मतलब अलग-अलग होता है। साइन का मतलब कुछ भी हो सकते हैं जो किसी और डिजीज में देखने को भी मिल सकते हैं, और सिम्टम्स का मतलब होता है ऐसे स्पेसिफिक टाइप के लक्षण जो कि इसी बीमारी की खास पहचान है। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो, और आपको मैं अच्छे समझाऊंगा आगे जाकर के, तो ये क्या क्या है साइन एंड सिम्टम, दोनों को साथ में जोड़ते हैं। तो पहला सिम्टम्स है आपका साइन के अकॉर्डिंगली यह है pain and redness around eyes and nose. आपके नाक और आंख के आसपास दर्द होगा और वहां पे लाल लाल निशान भी, लालिमा भी देखने को मिल सकती है।
शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ का मतलब होता है कि आपको सांस लेने में तकलीफ होगी। कई बार ऐसा लगेगा कि आप प्रॉपर तरीके से सांस नहीं ले पा रहे हैं, सांस लेने के लिए आपको पहले से ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ रहा है, तो वो है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। Fever भी इसमें आएगा, कोई भी जहां कहीं भी कोई भी माइक्रोऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व होता है, चाहे फंगल हो, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, पैरोजन हो या कोई और अदर एलर्जन हो, तो उसमें बॉडी अपना रिस्पॉन्स fever के रूप में दिखाती ही दिखाती है। उसके बाद ब्लडी वोमिट्स हैं, इसका मतलब होता है कि खून की वोमिटिंग होगी। ये आपको एक सिम्टम्स के रूप में समझना चाहिए, क्योंकि ये स्पेसिफिकली कॉमन जनरली ये नहीं होगा नॉर्मल बीमारियों में, बट अगर ये आपका mucormycosis है और आपको पता है कि आपके बॉडी में कोई fungal infection भी है, तो आप समझ सकते हैं कि ये जो खून की वोमिटिंग है वो आपको इंडिकेट कर रही है कि something is not going well. इसके बाद है headache, जो कि कॉमनली मोस्ट ऑफ the दूसरे केसों में भी देखने को मिल सकता है। अल्टर्ड मेंटल स्टेटस का मतलब होता है कि आपकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी फ्लक्चुएट हो सकती है, थोड़ा सा एंजाइटी, थोड़ा सा आपका जो कंसंट्रेशन है वो बिगड़ सकता है। और coughing होगी, coughing होगी क्योंकि यहाँ पे रेस्पिरेटरी सिस्टम अफेक्ट हो रहा है, लेकिन इस coughing में भी दो खास चीज़ें हैं। coughing तो होगी, बस कफ के साथ भी ब्लड आएगा। आगे हम बात भी करेंगे इसके बारे में कि कौन सी वार्निंग सिग्नल है जिनको आपको किसी भी कंडीशन में अवॉइड या नेग्लेक्ट नहीं करना है। अब अगर हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से व्यक्ति हैं जिनको ज़्यादा रिस्क होगा, किनको ये होने की संभावना ज़्यादा होगी। आप में से काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आए थे कमेंट के फॉर्म में पिछले वीडियो में कि अगर कोई भी नॉर्मल व्यक्ति जिनको कोविड हुआ है अब वो रिकवर हो गया है, तो क्या सारे के सारे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को ये होने की संभावना है? आंसर बहुत साफ-साफ है, सारे के सारे कोविड नाइन्टीन पेशेंट को ये नहीं होगा। ऐसे व्यक्ति जिनको ये दिए गए प्रॉब्लम्स हैं या जिनको सीवियर कंडीशंस में हॉस्पिटल में लंबे समय तक लिए ट्रीट किया गया था या जो हाईली डायबिटिक पेशेंट हैं, इनके चांसेस हैं। नॉर्मल व्यक्ति जो रिकवर हो गए हैं उनको चांसेस बहुत कम के बराबर हैं। चूंकि मैंने कहा कि ये एक रेयर डिजीज है, बट लापरवाही तब भी नहीं मेंटेन करनी है। किनको किनको खतरा ज़्यादा है? ऐसे व्यक्ति जिनको डायबिटीज़ मेलाइटस की प्रॉब्लम है, इसको सरल भाषा में शुगर की बीमारी, मधुमेह की बीमारी बोलते हैं, इनको ये ज़्यादा खतरा है, और वो भी अनकंट्रोल्ड, यानी कि जो प्रोग्रेसिवली इंक्रीज हो रहा होगा, ऐसे ही केस में और ज़्यादा डेंजरस बन सकते हैं। डायबिटीज़ मेलाइटस के बेसिकली तो दो टाइप होते हैं, टाइप वन और टाइप टू, जिसको हम लोग इंसुलिन डिपेंडेंट या insulin non dependent, non insulin dependent भी बोल सकते हैं टाइप टू को, जिसमें हमको हमेशा टाइप वन में इंसुलिन को एक्सटर्नल सोर्स से लेने की जरूरत पड़ेगी, जबकि टाइप टू में हमको ओरल एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एजेंट लेना पड़ेगा। यहाँ पे कंडीशंस कोई भी हो, खास करके अगर आप बात करें डेंजरस लेवल की, तो टाइप वन को ज़्यादा डेंजर है इसमें, चूंकि इंडिया में टाइप वन के पेशेंट बहुत कम है, इसलिए इनको छोड़ दीजिए। इसमें टाइप टू ज़्यादातर हमारे यहाँ इंक्लूड होते हैं, तो टाइप टू में भी सीवियरिटी के हिसाब से, ग्रेड के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आप ऐसे व्यक्ति को ज़्यादा रिस्क में मान सकते हैं जिनकी डायबिटीज़ में शुगर का लेवल काफ़ी ज़्यादा है। दूसरा, ऐसे व्यक्ति जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट रीज़न की वजह से, जिनमें से एक रीज़न आपका Steroid therapy in covid 19 भी है। ऐसे व्यक्ति जिनका इम्यून सिस्टम कम हो गया है, सप्रेस मतलब होता है कम हो गया है, और कोविड 19 में तो ऑलरेडी इम्यून सिस्टम कम हो जाता है, प्लस उसके साथ जो स्टेरॉइड्स यूज करते हैं ये भी इम्यून सिस्टम को कम करता है। तो ऐसे पेशेंट में भी चांसेस देखते हैं। अगर गलती से भी ये पॉइंट कहीं आपको एक्सप्लेन किया हुआ नहीं मिलेगा, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है, केस स्टडी मान लेते हैं अपन कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको एड्स की प्रॉब्लम है, इसमें उस व्यक्ति का इम्यून सिस्टम ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज्ड है, प्लस इस एड्स वाले व्यक्ति को अब कोविड 19 की प्रॉब्लम होती है, और अगर गलती से उसे डायबिटीज मेलाइटस भी है तो इससे ज़्यादा रिस्क में और कोई व्यक्ति नहीं हो सकता। तो depending upon the conditions, depending upon the comorbidity conditions, ये रिस्क बढ़ सकता है। इसके बाद अगला जो कंडीशंस है जो डिस्पोज हो सकते हैं इस बीमारी से, वो है प्रोलॉन्ग्ड आईसीयू स्टे। ऐसे व्यक्ति जिनको सीवियर कंडीशंस में आईसीयू में एडमिट किया गया हो और वो थोड़े लंबे समय के लिए आईसीयू में रहे हों, तो उनको इस तरह का जो mucormycosis है उसके होने की संभावना as compare to the normal individual और होम आइसोलेटेड पीपल से काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि आईसीयू में मेंटेन करने के लिए हमको कई चीज़ों पे ध्यान देना पड़ता है, जिसमें ऑक्सीजन की सप्लाई को भी ध्यान रखा जाएगा और वेंटिलेटर को भी ध्यान दिया जाएगा। और ऑक्सीजन की सप्लाई जब हम करते हैं तो हम उसमें ह्यूमिडिफायर यूज़ करते हैं, जिसके कारण से ह्यूमिडिटी मेंटेन हो सकती है, और इम्प्रॉपर सैनिटाइजेशन या non sterile water sanitiser water को हम लोग यूज़ करते हैं जब ह्यूमिडिफायर में, तो भी उसके चांसेस बन जाते हैं। प्लस ऐसे व्यक्ति जिनको कोमॉर्बिड कंडीशंस है, यानी कि ऐसे प्रॉब्लम जिनको ऑलरेडी है, जैसे मैंने बताया आपको एड्स हो गया, किसी को डायबिटीज़ हो गया, किसी को हाइपरटेंशन हो गया, किडनी फेलियर है, लंग्स में प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम प्लस अभी का ये जो कोविड की प्रॉब्लम, ये दोनों मिल करके चांसेस को बढ़ा देते हैं, तो वो खतरा उनके लिए ज़्यादा है। और ऐसे व्यक्ति जिनका ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, जिनको कैंसर हुआ है, कैंसर के लिए कीमोथेरेपी चल रही हो, उनमें भी अगर कोविड 19 हुआ हो तो उसके बाद चांसेस हैं। मैं एक चीज़ यहाँ पे और क्लियर करना चाहूँगा कि ये जो आज का टॉपिक है वो कोविड 19 पेशेंट के रिकवरी के बाद के रेफरेंस से लेकर के लिया गया है, यानी कि जिनको कोविड 19 हो चुका है प्लस ये प्रॉब्लम है, उनके रेस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं। इसके बाद अगला जो पॉइंट है वह है voriconazole therapy. Voriconazole is example of antifungal drug which is belong to the category of azole. तो ये जो कैटेगरी का ड्रग है इसके मिसयूज की वजह से, इसके एक्सेसिव यूज की वजह से आपके रिस्पॉन्स भी इसके लिए घट सकते हैं इस mucormycosis के अगेंस्ट में, तो चांसेस बढ़ सकते हैं कि इन्फेक्शन आपको भी हो जाए ये अगर थेरेपी चल रही है तो। आगे के स्लाइड में हम बात करते हैं कि कब आपको ज़्यादा डरना चाहिए, कब आपको ये सोचना चाहिए कि अब इमीडिएटली आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा। तो ये मैं फिर से कह रहा हूँ कि पूरा पूरा जानकारी कोविड 19 के पेशेंट के रेफरेंस में है। ये देखिए, ऐसे व्यक्ति जिनको डायबिटीज़ है, जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, उनको अगर ये सिम्टम दिखते हैं तो बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहिए। जिनमें से पहला है साइनोसाइटिस, यानी कि आपके नाक ब्लॉक हो जाते हैं। इसके साथ साथ नाक से जो डिस्चार्ज होगा, जो आपके म्यूकस निकलेंगे, जो आपके स्पूटम निकलेंगे, वो अगर ब्लैकिश कलर में है, ब्लैक कलर में है, उनके साथ ब्लड आ रहा है, या अगर आपके किसी पर्टिकुलर लोकल पार्ट नेक पे या चिक बोन पे पेन हो रहा है तो आपको बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहिए डायग्नोज कराने में। वन साइडेड फेशियल पेन, आपके चेहरे के एक साइड अगर पेन हो रहा है तो ये एक वार्निंग सिग्नल है। अगर आपको सुन्न लग रहा है कि आपको कोई भी पेन या किसी भी टच का एहसास नहीं हो रहा है, नमनिंग हो रही है, तो या उस particular part of the face में स्वेलिंग हो रही है, तो आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी होगी। अगर आप देखते हैं कि blackish discolouration over the bridge of nose plate, अगर आपके नाक के आसपास ब्लैक कलर का डिसकलर हो रहा है, फंगल ग्रोथ हो रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस सिग्नल हो सकता है। अगर आपके दांत में तेज दर्द हो रहा है, नॉर्मल अगर आप व्यक्ति हैं नॉर्मल दर्द हो रहा है तो उसको आप इससे मिसयूज, मिसकंसेप्ट ना करें। इस पूरे कंडीशंस के ध्यान रखते हुए, इस पेन के कंडीशंस को ध्यान रखते हुए, दांत दर्द हो रहा है, दांत अगर ढीला हो रहा है, आपके जो जबड़े हैं वो मूव प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, तो भी ये वार्निंग सिग्नल हो सकता है। अगर आपका जो विजन है वो ब्लर्ड है, अगर आपको धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा है या कोई भी चीज़ डबल डबल दिखाई दे रही है और आपको पेन भी हो रहा है, fever भी हो रहे हैं, स्किन में कटाव छिलाव भी हो रहे हैं, ब्लड क्लॉट भी हो रहा है, अगर या कोई टिश्यू डैमेज हो रहा है, तो भी ये पूरी चांसेस हैं कि ये आपके fungal infection है, क्योंकि जिस किसी भी बॉडी पार्ट पे ये fungal infection होगा वो उस पर्टिकुलर पार्ट को नेक्रोसिस यानी कि लेजन कन्वर्ट करने लगेगा, छाले में कन्वर्ट करने लगेगा। अगर आपको चेस्ट पेन दिख रहा है, अगर आपको जो लिक्विड प्लूरल एफ्यूजन है वो हो रहा है, अगर आपको आपकी वोमिटिंग के साथ ब्लड बाहर आ रहे हैं या आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो भी आपको इमीडिएटली डॉक्टर का कंसल्टेशन लेना चाहिए। अगले स्लाइड में हम बात करते हैं इनके कुछ प्रॉपर सिम्टम्स की, जिसको मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो आपके फेस के कुछ पर्टिकुलर पार्ट पे आपको पेन होगा, ये एक साइड भी हो सकते हैं, किसी एक साइड या दोनों साइड भी हो सकते हैं। इस नोज प्लेट पे आपको स्वेलिंग redness देखने को मिलेगी, आपको सीवियर headache हो सकता है, एक पार्ट में नमनेस सुन्ननेस हो सकता है, redness हो सकता है, नाक के नोज प्लेट के चारों तरफ आपको पेन देखने को मिल सकता है। और ये जो आप देख सकते हैं थोड़ा म्यूकस रिलीज हो रहा है, जो आपका स्पूटम निकल रहा है, ये ब्लैक कलर का होगा और इसके साथ साथ ब्लड भी आ सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट सिम्टम्स है। आंख के चारों तरफ भी काली काली जो आपको fungal infection देखने को मिल सकते हैं। सीवियर headache होगा इस केस में, जैसे जैसे सीवियरिटी बढ़ती जाएगी, नेक पेन भी होगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं आपके इस mucormycosis का। अगला है कि हम इसको मैनेज करें, प्रिवेंट कैसे करें और मैनेज कैसे करें। प्रिवेंशन मतलब होता है कि आप कुछ चीज़ों को ऐसे कर लो कि ये हो ही मत पाए, और अगर हो गया तो फिर कैसे करें, वो मैनेजमेंट कहलाता है। सो प्रिवेंशन के तरीके बड़ी ईजी और बहुत यूजफुल हैं। उनमें से पहला है use mask if you are visiting any dusty construction site. अगर आप किसी ऐसे साइट पे मूव कर रहे हैं जहाँ पे डस्ट है, कंस्ट्रक्शन साइट है और आप कोविड नाइन्टीन के पेशेंट रह चुके हैं, तो आपको प्रॉपर मास्क यूज करना चाहिए। और as per the latest advisory and guidelines of the doctors and I C M R government के द्वारा, वो ये कहता है कि हमको डबल मास्क यूज़ करने चाहिए, लेकिन डबल मास्क आपको अलग अलग टाइप के यूज़ करने हैं। अगर आप three layer surgical mask use कर रहे हैं तो इसके ऊपर आप अपने घर का बनाया हुआ कॉट, जो कपड़े का कॉटन का मास्क हो सकता है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये यूज़ करने से क्या होगा, जो बाहर के डस्ट में mucormycosis के जो स्पोर्स हैं, जो fungal infection के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ये आप आपके मास्क के द्वारा मास्क हो जाएंगे, छिप जाएंगे। अगला है, आपको ऐसे शूज़ पहन के घूमने चाहिए जो कि पूरे लंबे हों, ट्राउज़र फुल पहनना चाहिए, कपड़े लॉन्ग स्लीव यानी कि फुल बाही वाले शर्ट पहनने चाहिए, ग्लव्स पहनने चाहिए जब आप गार्डनिंग कर रहे हो, सॉइल को कांटेक्ट में आ रहे हो तो, ताकि इनके कांटेक्ट में ना आया जा सके। इसके बाद आपको अपना पर्सनल हाइजीन मेंटेन करना होगा। आप बेसिकली दिन में बहुत अच्छे से करें, नहा अच्छे से लें, गर्म पानी से नहा लें, तो इसको हम मेंटेन करके रख सकते हैं। अब अगर ये हो जाता है किसी पेशेंट को, क्योंकि हमारे कंट्रोल में अगर कुछ चीज़ें नहीं हैं तो फिर हम कैसे करें, तो मैनेज करना पड़ेगा हमको। Management is something different from treatment. Management होता है कि आप उसको कम से कम लेवल पे रख के रख सको, और ट्रीटमेंट मतलब उसको वापस से पहले जैसा लेके आ सकें। मैनेज के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, आपको सबसे पहले तो आपका ब्लड शुगर लेवल मैनेज करना पड़ेगा, और ऐसे व्यक्ति को जिनको ये कीटो एसिडोसिस की प्रॉब्लम है वो तो बहुत डेंजरस कंडीशन में चले जाएंगे, वो भी आपको ना ही नहीं जाने देना चाहिए। डाइट में ऐसी चीज़ें यूज़ करनी चाहिए जो कि ब्लड शुगर लेवल को कम करें, या फिर anti diabetic drug, oral hypoglycaemic drug जो आपके डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किए हैं वो आपको देना पड़ेगा, लेना होगा। रिड्यूस स्टेरॉइड्स, स्टेरॉइड्स का यूज़ आपको अननेसेसरी नहीं करना चाहिए। अगर आप कर रहे हैं तो उसको इमीडिएटली डिसकंटिन्यू कर दीजिए डॉक्टर के सजेशन पे। No anti fungal prophylaxis is basically required. Prophylaxis मतलब होता है कि पहले से ही कोई तैयारी कर लें दवाई को लेकर कि ये ना हो, तो इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है, होने के बाद इसके ट्रीटमेंट किए जा सकते हैं। अगला जो पॉइंट है इसको मैनेज करने का वो है कि ये डॉक्टर्स के लिए स्पेसिफिक है कि एक्सटेंसिव सर्जिकल यूज करना होगा। ऐसे पर्टिकुलर पार्ट जिस पे ये इन्फेक्शन हो चुका है उस पर्टिकुलर पार्ट को रिमूव करना पड़ेगा ऑपरेट करने के बाद। बाकी ये जो पॉइंट्स है वो फिजिशियंस के लिए स्पेसिफिक हैं, उनको गाइडलाइन दिया गया कैसे करना है, ये आप इसको स्किप कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट है डू एंड डोंट डज, हमको क्या करना चाहिए हमको क्या नहीं करना चाहिए। पहला है करना चाहिए वो कि आपको आपका जो ग्लूकोज लेवल है वो कंट्रोल करना चाहिए, कंट्रोल हाइपरग्लाइसीमिया। वर्ड्स अलग अलग हो सकते हैं, कोई शुगर यूज कर सकता है, कोई डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए बोल सकते हैं, कोई हाइपरग्लाइसीमिया बोल सकता है, तो सबका मतलब एक ही है, हाइपरग्लाइसीमिया मतलब शुगर का लेवल बढ़ जाना। Monitor blood glucose level post COVID nineteen discharge. देखिए दो चीज़ें सेम है, लेकिन अंतर ये है कि अगर आप कोविड से बाहर आ चुके हैं, रिकवर हो गए हैं, तो भी आपको आपके डायबिटीज़ लेवल को ध्यान में रखता रखना पड़ेगा। एक फिक्स्ड इंटरवल पे ब्लड ग्लूकोज टेस्ट का लेवल चेक करते रहना पड़ेगा। अगला है स्टेरॉइड को एकदम सावधानी से यूज़ करें, गलत टाइम पे, गलत जगह पे, गलत डोज पे यूज़ ना करें। क्लीन स्टेराइल वाटर को यूज़ करिए ह्यूमिडिफायर में, ऑक्सीजन थेरेपी जब यूज़ कर रहे होंगे, जब अपने घर में ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जो वाटर है उसको प्रॉपर टाइम पे रिप्लेस करते रहें। और स्पेसिफिकली अगर हमको प्रॉब्लम हो भी जाती है तो हमको एंटीबायोटिक्स, एंटीफंगल को ध्यान में रखते हुए बहुत सही तरीके से, रैशनल तरीके से यूज़ करना होगा। अगला जो पॉइंट है उसमें है कि क्या नहीं करना चाहिए। कभी भी वार्निंग साइन एंड सिम्टम्स को जैसा मैंने ऊपर डिस्कस किया, इनको मिस नहीं करना चाहिए, तुरंत डॉक्टर को विजिट करना चाहिए। Do not consider all the case with blocked nose as case of bacterial sinusitis, particularly in the context of immunosuppression. अक्सर हम ये देखते हैं कि जब कभी व्यक्ति को नाक बहता है या फिर कुछ और छोटी-मोटी प्रॉब्लम होती है तो हम लोग क्या करते हैं कि इसको डॉक्टर को दिखाते नहीं हैं कि नॉर्मल प्रॉब्लम है। वो ठीक है, कई बार भी होते हैं नॉर्मल प्रॉब्लम, बट कंडीशंस जो अलग हैं, अगर आप इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पेशेंट हैं, अगर आप कोविड नाइन्टीन से रिकवर हुए हैं, अगर आप इम्यूनो मॉड्यूलेटर ड्रग यूज़ कर रहे हैं जो कि इम्यून सिस्टम को थोड़ा सा वीक कर रहे हैं कुछ केस में, या अगर आप स्टेरॉइड्स ले रहे हैं, ऐसे केस में आपको ये छोटी-छोटी चीज़ों को भी ध्यान में रख के डॉक्टर को विजिट करना होगा। Do not hesitate to seek aggressive investigation. अगर आप चाहते हैं कि और इसके ऊपर डिटेल्स जानकारी ले लें तो इसके लिए डॉक्टर से बात करने में हेजिटेट ना करें। इसके लिए स्पेसिफिक डायग्नोसिस करा लें, स्टेनिंग करा लें, माइक्रोस्कोपी करा लें, कल्चर करा लें या फिर सीटी स्कैन वगैरह करा लें, ताकि फंगल का जो इन्फेक्शन का डिटेक्शन हो सके और सही मात्रा में सही समय में इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकें। तो ये है बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियां गवर्नमेंट के द्वारा दी गई जिसको हम फॉलो करके इस mucormycosis से बच सकते हैं। अब हमने इसके ऊपर पहले से हमारे चैनल पे एंटी फंगल ड्रग के बारे में वीडियो अपलोड किए हुए हैं, जिनको अगर आप चाहें तो चैनल पे जाकर के anti fungal drug by Solution Pharmacy search कर सकते हैं, प्लेलिस्ट दे सकते हैं एनिमेशन का, वहाँ पे एंटी फंगल ड्रग के काम करने के तरीके, उनके डिफरेंट क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें हमने आपको पहले ही बताया था कि इस केस में mucormycosis के केस में जो ड्रग यूज हो रहा है वह है एम्फोटेरिसिन बी और दूसरा होता है इसमें यूज होने वाला ड्रग वह है पोसाकोनाजोल। साथ साथ हमने ये भी बताया था कि जो आपका एम्फोटेरिसिन बी है इसके काम करने के तरीके कैसे हैं, इसका एनिमेशन कमेंट्री के साथ ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसको आप सर्च कर सकते हैं mechanism of action of amphotericin B by Solution Pharmacy, easily समझ जाएंगे कि वो ड्रग काम कैसे करता है। साथ साथ हमने स्पेसिफिक एंटी फंगल ड्रग का specific drug of choice and their alternative drug भी बताया हुआ है। अगर हम पुराने जानकारी के हिसाब से, जिसका रेफरेंस है आपका Padmaja Uday Kumar first edition page number 589, उसके हिसाब से देखें, बहुत पहले का बुक है, तो इसमें mucormycosis के लिए एम्फोटेरिसिन बी और फ्लूसाइटोसिन को इंडिकेट किया गया है। इनके अल्टरनेटिव में आपका इट्राकोनाजोल भी यूज कर सकते हैं, बट कोविड नाइन्टीन के केस में ये कितना इन्फॉर्मेशन, ये जो इट्राकोनाजोल कितना यूजफुल होगा उसके बारे में जानकारी नहीं है, बट एम्फोटेरिसिन बी और आपका पोसाकोनाजोल दोनों इंपॉर्टेंट हैं। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन गवर्नमेंट की स्लाइड को यूज करते हुए बनाया और आपको इन्फॉर्म करने की कोशिश करी। Thank you so much for watching this video. Comment box में कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि हम फार्मासिस्ट का एक ही उद्देश्य है कि आप सब तक सही और अच्छी जानकारी पहुंच सके, जिसमें किसी भी तरह का मिसकॉन्सेप्ट ना हो, ऑथेंटिक जानकारी पहुंच सके। अगर आपको जानकारी सही लगी है तो please do support us, comment box में फीडबैक जरूर दे दें। थैंक यू, अपना ख्याल रखिएगा।